तो इसके लिए पहले तो हतियार चीए कुछ खोलने के लिए मैं सुब गाइज में आ चुका हूँ हतियार लेके देखिए इसके अंदर से असा है और यह शायद डंक से फिट बंद नहीं होता है को पैसा परपाद पहन चोड मीनी ट्रैपोड 13 इंच फॉर मोबाइल फॉर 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 मोबाइल फ्लेक्सिबल गोरिल स्टेंड फॉर डेसलर एंड एक्शन केमराज है गाईज कैसे हैं आप सभी होप आप सभी बढ़िया होंगे और मैं भी ठीक टाक हूँ स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल अजाद क्रियेशन पर तो आज मैं फिर से आ चुका हूँ एक नए व्लोग के साथ आज जो है रामपूर जाने का प्लान बन रहा है तो मैं बिल्कुल रेडी हो चुका हूँ तो अब थोड़ी देर में निकलना है गर से औ और आप भी बने रहे हैं देखिए आज क्या-क्या होता है रामपूर में वैसे कोई खास प्लान तो है नहीं ऐसी खुड़ा बहुत गोमने को गोमने जाना है तो उसकर के फिर देखते हैं क्या-क्या बनता है आगे चलके अभी तो कुछ ऐसा प्लान तो बनानी है कि कहीं ज इसले व्लॉग नहीं देखे हैं तो जाके चेक किजिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है और साथ ही साथ अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना जाते तो मेरा इंस्टाग्राम लिंक भी डिस्क्रिप्शन में जाके चेक किजिए पसंद आए तो फॉलो कीजिए और तो चलिए चलते हैं और शुरू करते हैं मिलता हूँ आप थोड़ी देर में सुगा इस जब भी मैं सड़क में पहुंचने माला हूँ और रहे पहुंचके वहाँ देखिए आद जो है गाड़ी नीचे लेके आये थे कच्छे रोड में शाम से शाम को इस लेगल तो फिल इस लेखिए और शाम को जाइए पहुंच के रहाँ पूर जब आपके लारा है चालिये मैं दिखातां आपको रांपुर गातु छुरत सभी हूँ तो ये रावल्ड बस्टेंड तो ये रावल्ड पीजी कॉलेज़ रांपुर फ्रेंज यहां पर लेफ्ट साइड मैं कॉलीज ग्राउंड है तो आजकल यहां पर बरतिया चलीबी आज और वियूर्ड की लोग्राशन पर आजकलॉत सो एक पीज़ निए पूर्ट निए दिखते हो नीचे है, ट्रैक भी बनावा है, अब भी हम लोग जा रहे हैं, हैली बैड, है है, हैली बैड है, यहां पर तो, कुछ काम था नहीं, तो उसकर के फिर है, हैली बैड जा रहे हैं, और उसके बाद जाना है मुझे, कुरियर ओफिस क्योंकि मैंने कुछ दो कुरियर मंग आये थे, तो वो भी पहुंच चुके हैं, एक का दो पिछले कल फोन आया था, और दूसरे का बता, आज ही लगा, अभी रोडी देर पहले कॉल आई थी उनकी, तो भी जाएंगे यहां से गोमने के बाद, तो चलिए आप और आदोब हमाना को भी दिखाता हूं हैंली बैड हैंगे राली इरे को अब्सूरत से भी हो अब दो फ्रेंट सभी हम लोग पहुंच चुटे हैं है रिपैट और और वाज़ा भी रिंड़े देख सकते हाई नहीं नहीं काम सब्सक्राइब यहाँ पर वर आशा कंस्ट्रक्शन वर्क चला हुआ है तो उसका के फिरा यह पत्थरी पत्थर है तो जुटन अच्छा नहीं नहीं कि अच्छा खरा होगा तो पाहर नहीं जरा है नहीं यह रो थे यह त्रिया नहीं है नहीं अजिए दो भी हो रहा है तो फ्रेंड्स यह था हैली बैड रामपूर वो शहर और अब चलते हैं रामपूर की और बाजार की और अपना जो कुरियर भी आये थे वो भी ले लेते हैं और गाड़ी में देल भी बरवाना हैं ही तो निकलते है सबसे पहले तो पैटम्र यह जाएंगे उसके बार निकलेंगे फिर कुरियर औफिसी कुरियर करेंगे अपने दौनों है पहुंच चुके हम लोग पैट्रोल पंप और अब बाट रहे हैं तेल एक कुरियर तो ले लिया है और एक अभी और लेने को है तो एक और परे ओफिस है तो वहां भी मिलेगा अब यहां से निकलते और वहां रुकते हैं बरे बाद में दिखाता हूं आपको अन्बोक्सिंग करके इसकी तो गया देखाता हूं अब घर में पहुंच चुका हूं और जैसे कि आपने देखा कि आज रामपूर गया था तो वैसे आज कुछ खास काम तो था नहीं एक दो क् अन्लाइन शॉपिंग करी हूई थी तो आज जो समान था वह पहुंच चुका था तो वह लेने गया था वह भी ले लिया तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं अन्बोक्सिंग करके जी आज क्या-क्या मगवाय था तो चलिए शुरू करते हैं दो प्रोड़क्त थे जो हुआ था और चलिए मैं दूसरा भी दिखाता हूं आपको और दूसरा ये फिलिफ कार्ट चाम हुआ था इसमें जो एक ट्राइबोट स्टेंड है जो मेरा पिछला ट्राइबोट स्टेंड था वह खराब हो चुका था तो उसकर के फिर नया मगवाना पड़ा और ये 396 का अब देखते हैं कि इसके अंदर कितना कैसा होता है अच्छा होगा या फिर वापपीस उसी तरह का होगा जैसे चीस तरह पहले था वह थोड़ा लगबगए एक डेड़ महीना चला उतना ज्यादा चला भी नहीं था फिर उसके बाद खराब हो गया चलिए गाइज मैं दिखाता हूं आपको तो इसके लिए पहले तो हत्यार चीए कुछ खोलने के लिए इसको खोलने का हत्यार तो चलिए शुरू करते हैं अब भी खुलेगा कैसरे एक चुली जो इसका दूसरा में ट्राइपोड स्टेंड था वो गाड़ी में ही रह गया इसको खोलने में दिक्कत आएगी और यह शायद मैंने उल्टा ही खोल दिया है ना लग तो कुछ ऐसा ही रहा है जल्ली यह क्या करना है उल्टा सुल्टा खोल नहीं है क्यों पकेट के अंदर है कॉर पकेट तो यह क्या हो सकता है यह तो गाइज बिल नहीं का इदे एक से क्लों अपर थी निटी सिक्स जो इसकी वैसे कोस्ट थी वो है थी फिप्टी सिक्स और शिपिंग चार्जिस लगें फॉर्टी रूपीज तो टोटल थे है यह थी नाइटी सिक्स का जली अब यही खोलते हैं देखते हैं कितना है बिल्कुल वैसे ही है या फिर ने वाले ट्राइबोट पुराने वाले ट्राइबोट स्टेंड की तरह तो नहीं है अुराइबोट नहीं है यह देखिए गाइज है फॉन बकरने के लिए और यह स्टार्ट करने के लिए हर इमोट इसके साथ इसको भी देखते हैं अंदर से अच्छा ओन आफ करने का भी है इसमें यह देखिए गाई यहां पर छोटा सा बटन है एक ओन आफ करने का साइड में हो गया नहीं तो यहां पर क्या है चलिए इसका सीन देखते हैं यहां पर क्या है रुकिये में खोल के दिखाता हूं उसके बाइज देखिए इसके अंदर से आसा है और यह शायद डंक से फिट बंद नहीं होता है जलिए डकन लगा के देखते है वापिस अभी स्थार्ट हो चुका है बाइज आसी नहीं इसका बाइज बाइज देखते हैं यह रहा गोरिला ट्रीपोड सेंद मिनी ट्रीपोड 13 इंच फोर मोबाइज फोर मोबाइज फ्लेक्सिबल गोरिला स्टेंड फोर डी एसलर एंड एक्शन केमराज तो यह जो है डी एसलर के लिए इस ही है और एक्शन केमराज के लिए तो यह है तो चलिए मैं निकाल के दिखाता हूं यह रहा गाइज न्यू ट्राइपोड स्टेंड अब दूसरा जो मेरा ट्राइपोड स्टेंड हो गाड़ी में रह गया नहीं तो मैं आपको उसकी हालत दिखाता हूं उसकी हालत कैसे खराब होगी है और यह दिखे गाइज यह भी ठीक है इसके साथ है और यहां से ओन अफ बटन इसमें बटन अन करेंगे तो यह लाइट जलेगी इसमें दिखें यह भी ओन हो चुका है इसको भी आप दो तरह से लगा सकते हो एक तो यह ऐसे बटता है तो अगर आपको व्लॉग शूट करना है तो आपको इसी तरह भी ठाना होगा इसको इसको इस टाइट करना पड़े रहे हैं आपको इसको प्रेश लेश फिर्ट रहे हैं इस देखें गाइस बिल्कुल टाइड हो चुका है तो गाइस अभी जो है यह ट्राइबट स्टेंड का यह जो रिमोट है यह मैंने भी ब्लुटूथ से कनेक्ट कर दिया है अब देखें इसको स्टार्ड करते है हुआ है ओन करने हो चुका है अब देखें है वीडियो बन गुतिया है यह आने काम करता है की नहीं करता है च्छेट कीजिये लाइक कीजिए कमेंट कीजिए तश्क्राइड कीजिए बेल नकन को दुबार चुएए